एक तगड़ा खबर निकाली है मैंने आपको इतनी खबर तो डेफिनेटली मिली है कि वेलकम टू दे जंगल से संजेद अपने अपने आपको निकाल लिया संजेद UP drops out of welcome to the jungle over a date and script these agreements after shooting for 15 days इसके पिछ बहुत बड़े याज छुप है मैं पको बता देता हूँ एक्जेकलि हुआ क्या है बोलीवड ऑंगमा वाली क्या बोलरे हैं and fact क्या है मैं आपको बता देता हूँ shocking turn of events the industry is buzzing about Sanjay Dutt's exit from welcome Sanjay Dutt had cited date issues for exit मतलब उनने dates को लेके बोला है कि मेरी दूसरी फिल्म चल रही है My dear friend Akshay उननने बोला है मतलब Akshay Kumar से उननने बात किये who took point into account and holds to bad Sanjay Dutt felt that Welcome to the Jungle shoot was happening in unplanned way with too many changes in script disturbing his diary of shoot and hence parted wedge एक बात याद रखना जो उसने बोला है मैं बाद में हिंदी में बताऊंगा लेकिन याद रखो बार बार script change हो रही थी point number one okay Sanjay Dutt has already short और आपको ने ये वीडियो को जादा से जादा शेर करना है at least Akshay Kumar के fans शेर करो ये क्योंकि आपको जो एहमत खान वगरा की उनकी जो अकल है कितनी कम है ये आपको पता चलेगी ये वीडियो को जादा शेर करो Sanjay Dutt has already short for 15 days भाई जो बंदा 15 दीन short करता है और वो दो माइंट्स में था उसका कहना है if they should if they should return Sanju has short or completely deleted and अब उनके सामने ये सवाल है कि अब ये उसके जो शूटिंग है वो करना क्या है क्या है क्या है क्योंकि उसने 15 दीन शूटिंग किया है कुछ कॉमेडी सीन्स थे अच्छे का से उनने शूट किये थे Sanjay Dutt has short for some funny portions of welcome to the jungle in first schedule and makers tempted to resume it and credit Sanjay Dutt for guest appearance हो सकता है कि guest appearance का नाम वहाँ पर आजाए और उनके जो वो है scenes वो रहने दे okay source shared adding further team come up okay मतलब team ने कोई अब भी तक update नहीं दिया है क्यों उन्होंने ये किया है अब मैं आपको real reason बता देता हूँ क्योंकि ये भाई ये हो गया बचने बचाने वाले काम अब आते है fact reality ये है कि Sanjay Dutt आप जानते हो कि आजकल Bollywood पे नहीं south पे जादा बिल्यू करता है उसको अच्छे खासे villain roles मिलते है वो accept भी करता है और वो blockbuster भी देता है KGF2 is the big example पर और अब Sanjay Dutt का Bollywood पे वो वाला बोलो stardom नहीं बोलो या जो बोलना है बोलो या फिर उसको Bollywood से वो लगाओ नहीं है दूसरी important बात ये है बहुत बड़ी मुश्किल से इन लोगों ने Sanjay Dutt को मनाया था welcome के लिए जब approach किया गया था Sanjay Dutt लिटरली उस script को लेके बार बार doubtful थे जैसे कि उन्होंने पहले भी बोले है वो द्वीधा double mind में थे कि करू या नहीं है फिल्म 15 दिन के बाद उनको realize हो गया कि फिल्म की script एक्दम भंगार थरकला से और उन्होंने अपने आपको निकाल दिया है ये fact है बॉलीवड मेडिया आपको बिल्कुल नहीं बताएगा ये चीज़ याद रखना welcome to the jungle बहुत बड़ी मुश्किल में है भाई indirectly बोलो directly बोलो संजरत ने ये भी statement दिया है 5 से 6 बार अगर कहानी बदली जारी है फिल्म की तो उस writer को और director को अपनी फिल्म पे कितना भरोसा है चाहे फराद समझी जैसे लोग हो अहमत खान जैसे लोग हो ये लोग अक्षे कुमार को डूबाने का contract ले चुके है welcome to the jungle से संजरत का जो exit है ये बहुत चीज़े खोल देता है लेकिन भाई आपकी सोक और मिडिया ये नहीं चाहती है कि फराद समझी एहमत खान जैसे जो लोग रहते इनका नाम बदनाम हो ये लोग तो भाई किसी का भाई किसी की जान को तक masterpiece बोल सकते है क्योंकि भाई पैसा मिलता है सलमान से नहीं इन लोगों से कि हमारी तारीफ करो राइटिंग की हमारी ये फैक्ट है अब आपको समझना होगा कि Welcome to the Jungle आप Welcome 1 से कंपर करने वाले हो वो केटरिना वाली फिल्म की या फिर कम उमिज रखने वाले हो आप लोगों पर है धाई सो करोड के आसपस बजट रखा इस फिल्म का एक कॉमेडी फिल्म जो जंगल में जिसका राइटर डायरेक्टर बताने की जरूरत ने की क्या है कौन है सोचो समझो और उपसे अक्षे कुमार ने सो करोड लिया फिल्म के लिए वो तो कुछ बोलेगा भी नहीं ये है फैक्ट अगर मैं सो अक्षे कुमार के पकड़ो तो के बाकियों का देड़ सो करोड में बना फिल्म नहीं शैद तीन सो करोड भी बज़ट हो सकता है मुश्किल में है वेल्कम टू दे जंगल संजे रत का एक्जिट बहुत सवाल पूछता है सवाल पूछने वाला कोई नहीं है लेकिन मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं वेल्कम टू दे जंगल से याद करना याद करो बड़ी मिया चोटी मिया के टीजर के वक्त मैं बोला था मुझे थोड़ी बहुत उम्मीद लग रही फिल्म से ट्रेलर जब आया था तब मैं बोला था ट्रेलर बहुत बढ़िया है लास के सीन नहीं दिखाने चाहिते है आक्षे वर्सेस टाइगर टाइगर वर्सेस अक्षे वाले सब कुछ बता दिया इन लोगों ने वेल्कम टू टू जंगल तो सबसे बड़ा डाउटफुल तो मुझे यह लग रहा है दिशा पाटनी को ना एक्टिंग आती है वो मेन लीड अक्टरेस है रवीना टंडन फिर भी ठीक है जैक्विलीन वो एक्टिंग के मामले में छोड़ी दो लेकिन एक्टिंग उसने हाउसफूल टू अगर हमें आइटिंग थी ना जैक्विलीन थी उसमें तो उसने बुरा नहीं किया है पर ठीक इचलो भाई कुछ बूरा बार बूरा नहीं बूरा नहीं बोल सत वहाँ पर फिल्म में एक्टिंग भूल रहा हूं मैं थोड़े मुझे माफ कर दे ना लारा दखता भी है क्या मुझे याद नहीं यार कुछ फिल्म कुछ है यार कुछ अभी भी दो-तीन एक्टिंग और वैसे तो इसमें 20-25 लोग है ना जॉनी लिवर भी है राजपल याद हो भी मुझे अभी मुकेश्तिवारी भी है ना बहुत से लोग है वो तब नाम लेने जाओंगा तो मुश्किल हो जाएगे लेकिन आपके जब डारेक्टर प्रोडूसर ऐसे हो ना तो दुनिया का कितना भी बड़ा कॉमेडियन क्यों ना हो कॉमेडियान जॉनी लिवर वो राजपल याद हो बचा नहीं सकते है भाई सरकस मूवी आपने देखिए रोई चेटी के क्या उसमें कम लोग थे क्या सिद्धर जातों तगड़ा कॉमेडियन नहीं करता है करता है बहुत से ऐसे लोग थे उसमें भी वो तो गोलमाल के यह टीम थी लगबग कॉमेडियन मैटर करती है स्क्रिप्ट मैटर करती है वेलकम टू दे जंगल के जो राइटर और डायरेक्टर जाके विकीपिडिया में गूगल पर जाके देख लेना इनकी पिछली फिल्मी इन्होंने क्या-क्या लिखी थी कैसे है ये लोग आप बात में समझ जाओगे कि वेलकम टू दे जंगल कि मैं नहीं निगेटिविटी फैला रहा हूँ मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ आप कुछ अलग सोच रहे हो कि भाई वेलकम मतलब वो पूरा ना एक उचा लंबा कर द ये वो वो अरे नहीं है भाई उसमें कुछ नहीं है मैं एक बात बोलता हूँ यापे वेलकम के मेकर्स को अगर दीशा का बदल तुम कैटरिना रख भी देतना उसमें तो भाई थोड़ी उम्मीद थी क्योंकि भाई तुम एक थोड़ा सा ओल्ड एक नॉस्टाल्जी आफ फिल जान बूच के ला रहे हो वर्क कर जाता काम सूरे वंशी में कैटरिना के एफ थी अक्षे एंड कैटरिना की जोड़ी भाई चलती है कैसी भी हो चलेगी एक ही फिल्म थी जो नहीं चली थी उनकी तीसमार खान पर एटलिस ना वो एकड़म बूरी भी नहीं चली चली थी कि सिल्फी जैसे हालत हुई थी उसके ऐसा नहीं हुआ था तो उनकी फिल्म में भी अच्छा करती थी तो थोड़ा सा है भाई प्रॉब्लम